हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit है। ये General Aptitude की सीरीज जो है CSIR-NET, GATE और CUET exam के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। सुन, आज मैं आपके सामने मेंसुरेशन के कुछ कंसेप्ट्स हैं, फार्मूले हैं, ये बताने वाला हूं। प्लस इन पे बेस्ड जो एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं ये मैं बताऊंगा। प्लस जो क्वेश्चन सॉल्व करने की जो अप्रोच है वो क्या होनी चाहिए वो भी मैं आपके सामने बताने की कोशिश करूंगा। तो सुन शुरू करते हैं। स्टूडेंट, पहले हम फार्मूले समझ लेते हैं। अगर हम एक राइट एंगल ट्रायंगल लें तो हमारे पास ये अगर ट्रायंगल दे रखा है राइट एंगल, और मान लीजिए यहाँ पे हमारे पास ये हाइट दे रखी है, ये हमारे पास बेस दे रखा है और ये हमारे पास हाइपोटेनस है, तो इसकी जो पेरीमीटर है वो इसके बराबर होती है। इसका जो एरिया होता है वो हमारे पास क्या होता है, बेस इंटू हाइट। तो बेस हमारे पास ये है, है ना, डी है, और हाइट हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, एच होगा, है ना, डी इंटू एच हो जाएगा, राइट। तो ये यार ये हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, इसका एरिया का फार्मूला हो जाता है। अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल है, सुन इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है, वो ट्रायंगल जिसकी तीनों साइड यहाँ पे क्या होती है, सेम होती है। सुन इसका अगर हम बात करें पेरीमीटर तो वो थ्री होता है। अगर मैं इसके एरिया की बात करूं तो सुन एरिया जो होता है, यहाँ पे एरिया इसका पूरा डेरिवेशन होता है जिसे हम एरिया निकाल सकते हैं। ये हाइट है, फिर ये हमारे पास ए बाई टू हो और ये ए बाई टू आ जाएगा, फिर हम यहाँ से एच निकालेंगे, फिर हमारे पास one by two base into height होगा और हाइट की वैल्यू हम यहाँ निकालेंगे one by two A under root of, सुन यहाँ पे जो हाइट आएगी वो हमारे पास क्या आएगी, A square minus A square by यहाँ पे क्या आएगा भैया, फोर हो जाएगा, then one by two, then ये आएगा हमारे पास three A square by four, तो ये आएगा root three A by two, तो ये हमारे पास आएगा root three by four A square. तो सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, इसके एरिया का फार्मूला होता है ना, जहां पर ये हमारे पास एच क्या होती है, हाइट होती है। अगर हमारे पास आइसोसेलेस ट्रायंगल दे रखा है, सुन आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होता है, वो ट्रायंगल जिसकी दो साइड यहाँ पे क्या होती है भैया, सेम होती है ना, और तीसरी साइड यहाँ पे कुछ भी हो सकती है। मान लीजिए हम लिए डी ले ले, तो उस वाले केस में हमारे पास इसका जो लाइक पेरीमीटर होता है वो टू ए प्लस डी होता है। इसी टाइप से हम इसके एरिया की बात करें तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, सुन परपेंडिकुलर डालते हैं। मान लीजिए ये हमारे पास हाइट है, देन हमारे पास जो एच की वैल्यू होगी ये हमारे पास D by two, D by two हो जाएगा। तो एच जो होगा वो हमारे पास A square minus D square by four होगा। तो one by two base into height, तो बेस हमारे पास डी है, हाइट हमारे पास हो जाएगी under root of A square minus D square by four. तो सुनिए हमारे पास यहाँ पे क्या होता है फार्मूला होता है। हम रेक्टेंगल की बात करें तो ये साइड ए ये साइड बी है, तो इसका perimeter two into A plus B होता है, इसका जो एरिया होता है वो ए बी होता है। अगर बात करें सुन यहाँ पे हमारे पास स्क्वायर के बारे में तो सभी साइड इक्वल होती है, ये इसकी पेरीमीटर होती है, ये इसका एरिया होता है। अगर बात करें हम सर्कल का तो सुन यहाँ पे टू पाई आर इसका लाइक सरकमफेरेंस होता है और पाई आर स्क्वायर हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, इसका एरिया होता है। अगर हम सेमी सर्कल की बात करें तो सुन आधा जो पेरीमीटर होगा वो पाई आर होगा और ये हमारे पास आर और आर टू आर हो जाता है। एरिया की बात करें तो one by two pi R square होगा। अगर हमारे पास रिंग दे रखी है तो सुन ये अगर हमारे पास बड़े की रेडियस आर है, छोटे की रेडियस स्मॉल आर है, तो इसका जो पेरीमीटर होता है वो टू पाई आर plus small two pi r होता है, तो ये पेरीमीटर हो जाती है, दोनों को जोड़ेंगे दिया जाएगा। इसमें इसका एरिया की बात करें, जो शेडेड रीजन है इसका, तो यहाँ पे हमारे बड़े वाले सर्कल का इस एरिया माइनस छोटे वाले सर्कल का एरिया है ना, तो pi r square minus r square आएगा। तो ये हमारे पास यहाँ पे फार्मूले होते हैं। इसमें कुछ क्वेश्चन समझने की कोशिश करते हैं, बड़े अच्छे क्वेश्चन हैं और थोड़ा सा कंसेप्ट समझेंगे तो समझ में आएगा। और पर मैं चाहता हूं कि स्टूडेंट जब भी आप इस सीरीज को देख रहे हैं तो आप इस वीडियो को पॉज करें, क्वेश्चंस को ट्राई करें। अगर नहीं समझ में आता है तो फिर आप इसका सॉल्यूशन देखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो फिर मतलब नहीं है। सो इन क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, in the figure angle ABC, सुन ये जो एंगल दे रखा है 90 डिग्री का दे रखा है, और जो एडी है मतलब ये जो है ये लेंथ, ये लेंथ और ये लेंथ तीनों यहाँ पे क्या दे रखी है, बराबर दे रखी है। मतलब ये जो लेंथ है, ये लेंथ है, ये लेंथ है, तीनों क्या दे रखी है, बराबर दे रखी है। What is the ratio of area of the triangle, आपसे बोला जा रहा कि एरिया ऑफ ट्राइंगल हमारे पास दे रखा है A D C upon area of triangle हमारे पास दे रखा है सी डी बी, मतलब इन दोनों ट्राइंगल के जो एरिया है उसका रेशियो क्या होगा, राइट, आपसे ये पूछा जा रहा है। तो हम क्या करते हैं सुन, सबसे पहले यहाँ पे एरिया ऑफ, मैं क्या करता हूँ, area of triangle A D C निकालता हूँ। मतलब ए डी सी कौन सा वाला है यार भैया, ये वाला है ना, दिख रहा है ये, ये वाला जो हमारे पास ट्राइंगल है इसका, ये ए डी सी है ना, इसका हमें एरिया निकालना। तो हम क्या करते हैं, इस पूरे ट्राइंगल, ये जो ट्राइंगल देखा ना पूरा, इस पूरे का एरिया निकालते हैं। फिर इसमें से हम क्या करते हैं सुन, जो ये वाला है, ये वाला एरिया क्या कर लेते हैं, माइनस कर लेते हैं, तो यार ये वाला आ जाएगा, राइट। तो ये कंसेप्ट हम लगाएंगे तो आप देखेंगे सुन यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, एरिया ऑफ, ध्यान दीजिएगा, एरिया ऑफ, समझने की कोशिश करना, एरिया ऑफ ट्राइंगल यहाँ पे A B C minus area of triangle, यहाँ पे ले लूं मैं डी बी सी या सी डी बी ले लो, सी डी एन बी है ना, या वही डी बी सी या बी सी डी जो भी आपको लेना वो ले सकते हैं ना। मतलब ये वाला जो ट्राइंगल है इसके एरिया में से इसको माइनस कर लेते हैं। बेटा हमारे पास एरिया ऑफ एबीसी क्या होगा, सुनिए हमारे पास पूरा का पूरा बेस है और ये हमारे पास हाइट है, है ना। तो सुनिए आएगा हमारे पास वन बाई टू, बेस हमारे पास ए बी है, हाइट हमारे पास सी बी है, है ना, माइनस सुनिए आएगा वन बाई टू, यहाँ पे बेस जो होगा वो हमारे पास डी बी हो जाएगा, या डी बी ले लो, चलो ठीक है, डी बी हो जाएगा, एंड इसकी जो हाइट है वो हमारे पास क्या हो जाएगी, सी बी हो जाएगी। नाउ बेटा यहाँ पे क्या करता हूँ, वन बाई टू मैं यहाँ पे सी बी कॉमन निकाल लेता हूँ। अगर आप सी बी कॉमन निकालेंगे तो सुनिए आएगा A B minus D B, है ना। बेटा ये पूरा का पूरा ए बी है यहाँ पे, इसमें से डी बी माइनस करूंगा तो ये लेंथ आएगी, अरे भैया ये लेंथ आएगी ना, अगर मैं इस पूरे में से ये माइनस करूंगा तो बेटा ये आ जाएगा one by two C B into ये आएगा हमारे पास यहाँ पे, चूंकि ए बी में से बी डी गया तो ए बी में से बी डी गया तो सुनिए हमारे पास क्या आएगा, ए डी हो जाएगा, राइट। तो यार ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी, इसकी वैल्यू आएगी, है ना। तो इसको हम रख लेते हैं। तो यार यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी one by two सी बी इंटू ये आएगा हमारे पास ए डी डिवाइडेड बाय नीचे हमारे पास क्या रहा है ट्रायंगल ऑफ सी डी बी, है ना, तो ये आएगा सी डी बी, है ना। तो सुन सी डी बी आ रहा है, तो यार ये तो हमारे पास सीधा सीधा मिल रहा है सुन वन बाई टू, बेस हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा सुन डी बी होगा, है ना, इंटू ये हमारे पास क्या आएगा सी बी हो जाएगा, राइट है। अरे भैया ये हमारे पास आ, क्या रहा है सुन D B and B C हो जाएगा, क्लियर है। अब सुन जानते हैं कि यार ये टर्म से ये टर्म हमारे पास यहाँ पे क्या आ रही है बेटा, कैंसिल आ रही है ना, और वन बाई टू से वन बाई टू भी कैंसिल होगा। तो सुन यहाँ से हमारे पास यहाँ पे क्या होगा सुन, ये हमारे पास आ जाएगा सुन A D upon D B हो जाएगा, या इसको बी डी लिख सकते हैं, जैसा भी आप चाहो वैसा लिख सकते हैं। चलो मैं इसको डी बी लिख देता हूँ, क्लियर है। अब सुन क्या करता हूँ मैं इसको तो ए डी को तो एज इट इज रहने देता हूँ, अपॉन ये जो डी बी है इसको मैं क्या लिख सकता हूँ सुन डी प्लस ई बी, भैया मैं क्या लिख दूँ इसको डी ई प्लस ई बी लिख सकता हूं मैं। अरे मेरे भाई ये प्लस ये, पर हमारे पास यहाँ पे डी और ई बी की जो वैल्यू वो कितनी दे रखी है, ए डी दे रखी है, तो बेटा ये ए डी आएगा और ये भी हमारे पास ए डी प्लस ए डी हो जाएगा। अरे भैया इन दोनों की वैल्यू ए डी के बराबर है, तो सुन ये हमारे पास आएगा A D upon two A D आ जाएगा, तो ये हमारे पास आएगा वन बाई टू, मतलब जो रेशियो आएगा वो हमारे पास वन इस टू टू आ जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट आएगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को आप बहुत इजीली कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है और इसको समझने की कोशिश करिए। क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारे पास कि D R Q P is a small square of a side A. तो सुन ये हमारे पास एक स्मॉल स्क्वायर दे रखा है जिसकी साइड हमारे पास क्या दे रखी है, स्मॉल ए दे रखी है ना। ये हमारे पास एक स्क्वायर है जिसकी साइड जो है हमारे पास स्मॉल ए दे रखी है ना। In a corner of a big square A B C D of side A, जो बड़ा वाला हमारे पास स्क्वायर है इसकी जो साइड दे रखी है वो हमारे पास क्या दे रखी है भैया, कैपिटल ए दे रखी है। सुन ये जो है हमारे पास स्क्वायर, इसकी जो साइड दे रखी है वो कैपिटल ए दे रखी है ना, बोल रखा है हमारे पास। What is the ratio of area of the quadrilateral, सुन आपसे पूछा जरा कि हमारे पास रेशियो निकालना, क्या रेशियो निकालना है सुन, रेशियो ऑफ एरिया ऑफ, सुन एरिया ऑफ जो हमारे पास क्वाड्रिलेटरल दे रखा है, है ना, क्वाड्रिलेटरल हमारे पास क्या दे रखा है सुन पी बी आर क्यू, इसका एरिया डिवाइडेड बाय हमारे पास दे रखा है the area of, area of हमारे पास दे रखा है स्क्वायर, जो भी दे रखा है हमारे पास स्क्वायर यहाँ पे हमारे पास गिवन है, that is A B C D, इन दोनों का हमें रेशियो निकालना है, क्लियर है। तो सुन यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे ये समझने की जरूरत है कि हमें यहाँ पे क्या करना है सुन P B R Q, P B R Q कौन सा, मैं इसको एक बार हाईलाइट करता हूँ ताकि आपको समझ में आए। तो यार मैं इसको हाईलाइट करूंगा रेड कलर से ना, ताकि समझ में आए। तो सुन ये हमारे पास दे रखा ये, ये एंड ये, सुन ये हमारे पास दे रखा है P B, P B R Q है ना, ये हमारे पास दे रखा है ना। तो सर हम क्या करेंगे यहाँ पे, ये जो टोटल हमारे पास स्क्वायर दे रखा है एबीसीडी, अगर मुझे यहाँ पे एरिया ऑफ, ध्यान दीजिएगा मैं खास करके आपको ये जो क्वाड्रिलेटरल इसका एरिया निकालना भारी पड़ जाएगा। तो एरिया ऑफ हमारे पास दे रखा है P B R Q is equal to, मैं क्या करूँ सुन, ये जो पूरा इस एरिया है, पूरा स्क्वायर का area, area of the square, area of मैं क्या करता हूँ स्क्वायर हमारे पास दे रखा है ए बी सी डी, इस पूरे का एरिया निकालता हूँ, है ना। अब इसमें से क्या करता हूँ सुन, ये जो छोटा वाला स्क्वायर है इसका एरिया माइनस करता हूँ, तो एरिया ऑफ हमारे पास स्क्वायर दे रखा है पी Q D R, इसका एरिया माइनस करता हूं, माइनस इसमें इसमें से ये जो देखो ये एरिया मैंने माइनस करा, फिर मैं ये वाला एरिया माइनस करूं, फिर ये वाला, तो यार ये बीच वाला आ जाएगा। तो सुन एरिया ऑफ है ना ट्राइंगल हमारे पास ये आएगा पी बी ए है ना, पी बी ए माइनस सुन ये वाला भी मैं माइनस कर दूं, ये वाला ट्राइंगल का एरिया, तो एरिया ऑफ ट्राइंगल हमारे पास क्या आएगा सुन बी सी आर है ना, बी सी आर। तो सुन ये अगर हम करेंगे, मतलब ये जो टोटल हमारे पास स्क्वायर है इसमें से छोटा वाला जो स्क्वायर है इसका एरिया, ये साइड वाले ट्रायंगल का एरिया, ये साइड वाले ट्रायंगल का एरिया अगर माइनस कर दी तो ये बीच वाला क्वाड्रिलेटरल का एरिया आ जाएगा, है ना। तो भैया हम सबसे पहले बात करते हैं कि हमारे पास इसका जो एरिया वो हमारे पास क्या है, ए बी सी डी का जो एरिया वो क्या है। तो सुनिए हमारे पास कैपिटल है, ये भी हमारे पास कैपिटल है, तो बेटा ये आ जाएगा हमारे पास कैपिटल ए स्क्वायर माइनस सुन जो हमारे पास छोटा वाला इसका एरिया क्या है, स्मॉल ए साइड है, तो ये स्मॉल ए स्क्वायर आएगा। सुन ये दोनों ट्रायंगल सेम ही है, तो क्या करता हूं मैं ट्वाइस कर देता हूं इसको, है ना। अब सुन अगर मैं इस ट्रायंगल की बात करूं, है ना, तो यार ये इसकी यहाँ पे कैपिटल है, पर स्टूडेंट ये जो लेंथ है, अगर आप इस लेंथ की बात करेंगे तो इस लेंथ की जो वैल्यू आएगी ये हमारे पास क्या आएगी, सुन ये वाला जो लेंथ है ये टोटल कैपिटल है, इसमें से स्मॉल ए माइनस कर देंगे तो ये जो लेंथ आएगी वो capital A minus small A आएगी, है ना। तो यार ये आएगा हमारे पास ट्वाइस, और इसका देखो इसका और इसका एरिया सेम है तो हमने ट्वाइस कर दिया, वन बाई टू बेस, बेस हमारे पास कैपिटल है और हाइट हमारे पास ए माइनस ए। बोलो समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा भैया? ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी। अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करूं तो A square minus A square बेटा टू से टू कैंसिल, और ये आएगा हमारे पास माइनस का ए स्क्वायर और minus minus plus A A हो जाएगा। बेटा ये स्क्वायर से ये स्क्वायर भी कैंसिल है, तो सुनिए आएगा माइनस का A square plus A A. पर सुनिए यहाँ पे एक रिलेशन और दे रखा है जो कि यहाँ पे ये गिवन है, इसको हमने नहीं देखा। मतलब जो हमारे पास बड़ा वाला स्क्वायर की साइड है और छोटा वाला स्क्वायर की साइड में एक रेशियो दे रखा है और उस रेशियो की वैल्यू थ्री दे रखी है। तो अगर आप देखेंगे तो capital A is equal to small three हो जाएगा ना, याद है ना भाई, A by A is equal to three, तो कैपिटल ए हमारे पास थ्री इंटू स्मॉल ए हो जाएगा। तो बेटा ये वैल्यू उठा के रख दीजिए यहाँ पे, है ना। तो यार ये आएगा माइनस का ए स्क्वायर, बेटा कैपिटल ए की वैल्यू थ्री ए रख देते हैं, तो बेटा ये थ्री ए रखेंगे तो ये थ्री ए स्क्वायर आ जाएगा। तो भैया यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू क्या आएगी, टू ए स्क्वायर आ जाएगी, है ना। तो बेटा हमारे पास जो ऊपर वाला है उसकी वैल्यू कितनी आ रही है, टू ए स्क्वायर आई, पर हमारे पास जो बड़ा वाला स्क्वायर उसकी साइड हमारे पास ए है, तो इसका एरिया हमारे पास ए स्क्वायर आएगा, हमें इसका रेशियो निकालना है। तो बेटा टू ए स्क्वायर और कैपिटल ए की वैल्यू हमारे पास थ्री है, तो बेटा इसका स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा नाइन ए स्क्वायर। तो बेटा ए स्क्वायर से ए स्क्वायर हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो यार ये आएगा हमारे पास टू बाई नाइन, मतलब टू इस टू नाइन हमारे पास रेशियो होगा, या टू बाई नाइन हमारे पास यहाँ पे रेशियो आ जाएगा। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को बड़ा इजीली हम सॉल्व कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये हमारे पास बोल रहा है कि consider a right angle triangle ABC, जहां पर ए बी बराबर A C is equal to three है ना। मतलब ये जो साइड है ये इस साइड के बराबर है ना, मतलब ये हमारे पास एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, राइट।
दोनों की साइड हमारे पास थ्री है, मतलब ये हमारे पास थ्री है, ये हमारे पास थ्री है। आगे बढ़ते हैं, रेक्टेंगल ए पी ओ क्यू। इसमें यहाँ पे हमारे पास एक रेक्टेंगल है जो कि हमारे पास ये दे रखा है ए पी ओ क्यू, है ना। इसमें इस रेक्टेंगल को ये बोला जा रहा है यहाँ पे कि इसको हम थोड़ा सा शिफ्ट करते हैं उस साइड में। क्या बोल रहा है, as shown such that the height of the rectangle is twice its width, मतलब इसकी जो हाइट है, है ना, वो इसकी विड्थ की ट्वाइस है, है ना, मतलब इन दोनों के बीच में रेशियो दे रखा है, है ना। अगर ये हमारे पास ए है तो भैया ये हमारे पास क्या दे रखा है, टू ए दे रखा है, ये हमें गिवन है, ठीक है। The rectangle is moved horizontally by distance point two as shown systematically in the diagram. इसमें यहाँ पे क्या करते हैं, ये जो हमारे पास बना रखा है आपको दिख रहा है ग्रीन कलर में, ये रेक्टेंगल को हम इधर मूव करते हैं, है ना, ये डैश डैश करके दिखा रखा है आपको, है ना। मैं इसको थोड़ा सा अलग कलर में दिखाता हूँ ताकि समझ आएगा। इसमें जो डैश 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 करके हमने इसको क्या करा, इधर मूव करा। कितना मूव करा इसमें, पॉइंट टू मूव करा। कितना मूव करा, पॉइंट टू, है ना, पॉइंट टू हमने यहाँ पे क्या कर दिया, इसको मूव कर दिया, है ना, हॉरिजॉन्टली। क्लियर है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि what is the ratio of area of triangle ABC upon area of OST. इसमें जो ओएसटी ट्रायंगल बन रहा है, दिख रहा है ये ओएसटी ट्रायंगल, इसमें ये हमारे पास एक ट्रायंगल बन रहा है, इसका हमारे पास एरिया का रेशियो, ये जो बड़ा वाला ट्रायंगल है, कौन सा बड़ा वाला ट्रायंगल भैया, ये वाला ट्रायंगल है, कौन सा वाला, ये बड़ा वाला जो ट्रायंगल है, इसके, इसके एरिया का जो रेशियो है वो इसके रेशियो से क्या होगा। इसमें जैसे आप इसको मूव करेंगे तो यार आपको ये समझने की जरूरत है कि ये जो लेंथ होगी ये इसके बराबर होगी। क्लियर है। ये भी एक तरह का आइसोसेलेस ट्रायंगल होगा, है ना, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास इसकी जो लेंथ है, मतलब जो, अ, क्योंकि ट्रायंगल हमारे पास आइसोसेलेस है, जब इसको ऐसे मूव करेंगे तो ये दोनों जो लेंथ है ये इक्वली बाहर निकलेगी। क्लियर है, ये आपको समझ, क्योंकि कॉर्नर में इक्वली बाहर निकलेगा, तो ये भी हमारे पास एक तरह का आइसोसेलेस ट्रायंगल है। अगर ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, इसका जो एंगल है वो 90 डिग्री है, राइट। तो यार ये दोनों जो ट्रायंगल होंगे ये क्या होंगे, सिमिलर हो जाएंगे, राइट। इसमें जो ट्रायंगल हमारे पास ए बी सी होगा, है ना, आप देख रहे हैं कि ए पे 90 डिग्री बन रहा है, तो यहाँ पे किस पे 90 डिग्री बन रहा है, इसमें एस पे बन रहा है, है ना, तो एसओटी हो जाएगा। क्लियर है। तो triangle ABC triangle SOT के क्या होगा भैया, सिमिलर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि दोनों ही हमारे पास आइसोसेलेस ट्रायंगल है, दोनों के एंगल इक्वल आ रहे हैं, है ना। और यहाँ पे वैसे भी देखो अल्टीमेटली अगर ट्रिपल ए मतलब ए ए ए है ना, तीनों अगर हमारे पास यहाँ पे एंगल इक्वल आते हैं तो ट्रायंगल हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएंगे, सुन सिमिलर हो जाएंगे। क्लियर है। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे कि दो अगर ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो यहाँ पे हमारे पास एक थ्योरम होती है, और वो थ्योरम क्या होती है सुन, वो बताऊंगा मैं आपको। Area of triangle ABC upon area of triangle, यहाँ पे अगर हमारे पास देखा जाए एसओटी, तो इस सुन इनका जो एरिया का रेशियो होता है वो इसकी करस्पॉन्डिंग साइड के स्क्वायर के रेशियो के बराबर होता है। क्लियर है। तो सुन अगर हम देखें यहाँ पे तो इसकी जो साइड है वो हमारे पास क्या आएगी, ए बी, तो ए बी का स्क्वायर अपॉन एसओ का स्क्वायर हो जाएगा, राइट भैया, इसके बराबर आएगा। और ए बी हमारे पास यहाँ पे क्या दे रखा 3, तो बेटा ये हमारे पास क्या आ जाएगा 9, और एसओ, सुन एसओ हमारे पास क्या आएगा 0.2, तो यार ये 0.2 का स्क्वायर ले ले, तो भैया ये 0.2 का क्या कर लेते हैं स्क्वायर ले लेते हैं, क्लियर है, बाद में हम इसको निपट लेंगे। तो सुनिए आएगा हमारे पास 9 और इसका स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा 0.04। भैया 0.04 है तो मैं क्या करता हूँ इसको पॉइंट हटाता हूँ और यहाँ पे 100 कर लेता हूँ, है ना। तो सुनिए आएगा 9 इंटू हंड्रेड अपॉन फोर होगा, इसको कैंसिल करेंगे तो ये आएगा हमारे पास 25, और 25 को 9 से मल्टीप्लाई करेंगे तो सुनिए आएगा हमारे पास 225 अपॉन एक। तो सुनिए यहाँ पे जो रेशियो आएगा वो हमारे पास 225 अपॉन एक आएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे इसको करेक्ट कर सकते हैं, क्लियर है। तो ऐसे हम यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। सुन, अगर आप इस टाइप के और भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं तो ये जो General Aptitude की बुक है ये अमेजोन पर अवेलेबल है, काफी सारे नए क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे दिए हैं। इसी टाइप से अगर आप IIT JAM या CSIR-NET की तैयारी मैथ्स के साथ कर रहे हैं तो ये बुक्स भी आप अमेजोन और फ्लिपकार्ट से बाय कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, a rectangular photo frame of the size, एक हमारे पास यहाँ पे फोटो फ्रेम दे रखी है ना, ये हमारे पास फोटो फ्रेम दे रखी है जिसकी साइज हमारे पास यहाँ पे क्या दे रखी है सुनिए 30 है, ये हमारे पास 40 है। Has photograph mounted at the centre leaving a 5 centimetre border. ये सुनिए यहाँ पे हमारे पास एक फोटो हम माउंट कर रहे हैं, है ना, और हर जगह से हमने क्या करा 5 सेंटीमीटर यहाँ पे छोड़ दिया है ना। अगर 5 सेंटीमीटर छोड़ा, 5 सेंटीमीटर छोड़ा तो यार ये हमारे पास 20 हो जाएगा, क्योंकि 30 से 5 5 छोड़ेंगे। ये सुन यहाँ भी हम छोड़ेंगे तो यार ये हमारे पास 5 और 5 छूटेगा तो यार ये टोटल क्या आ जाएगा सुन 30 आ जाएगा ना। तो यार ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ रहा है फोटो फ्रेम बन रहा है जिसकी जो लेंथ है वो हमारे पास 20 है, 30 हो जाएगी। The area of border is, आपसे पूछा जा रहा है कि जो बॉर्डर है इसका एरिया क्या होगा ना, आपसे इसका एरिया पूछ रहा है बॉर्डर का, क्लियर है। तो इसमें हम क्या करेंगे, हम ये बड़ी वाली जो हमारे पास फ्रेम बन रही है इसका एरिया माइनस जो अंदर वाली फ्रेम है इसका एरिया को माइनस कर देंगे, राइट। तो जो बाहर वाला एरिया है वो हमारे पास क्या होगा सुन 1200 हो जाएगा भैया, ये हमारे पास एक तरह से रेक्टेंगल हो रहा है और अंदर जो हमारे पास आ रहा है वो कितना आ रहा है सुन 600 आ रहा है। तो बेटा इसका जो डिफरेंस आएगा वो हमारे पास क्या आएगा 600। तो सुन ए ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा करेक्ट आ जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि the figure below shown an annular ring with the outer and inner radius at B and A respectively. सुन यहाँ पे इसकी जो इनर की रेडियस है वो ए है और आउटर की जो टोटल रेडियस है वो हमारे पास क्या दे रखी है भैया बी दे रखी है। The annular space has painted in the form of blue colour circles touching the outer and inner periphery of annular space. इसमें ये जो रिंग बन रही है इसके अंदर हम क्या कर रहे हैं ब्लू कलर से बॉल को पेंट कर रहे हैं, क्लियर है, जो कि आउटर और इनर को क्या कर रहा है टच कर रहा है। If the maximum n number of circle can be painted, अगर हम यहाँ पे एन नंबर ऑफ सर्कल को हम पेंट करते हैं then the unpainted area available in the annular. तो सुन यहाँ पे बहुत सारे जो एरिया होगा वो अनपेंटेड दिखेगा। तो जो अनपेंटेड एरिया है उसका हमारे पास निकालना है कि उसका जो एरिया होगा वो कितना होगा अनपेंटेड, क्लियर। तो इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे जो एनुलर बन रहा है इसका एरिया हमारे पास क्या होगा, ये जो हमारे पास रिंग बन रही है इसका एरिया क्या होगा, है ना। तो सुन एरिया ऑफ रिंग जो होगा हमारे पास, एरिया ऑफ रिंग की बात करी जाए तो सुन एरिया ऑफ रिंग क्या होगा सुन, बड़े वाले सर्कल का एरिया माइनस छोटे वाले सर्कल का एरिया। तो यार ये आएगा pi B square minus pi A square. तो सुन को देखेंगे तो pi B square minus A square. सुन ये हमारे पास क्या आएगा, जो एनुलस आ रहा है, इसका हमारे पास एरिया आ जाएगा। अब हम देखते हैं कि ये हमारे पास एरिया आ रहा है, इसके अंदर आपको क्या करना है, सुनिए जो बॉल है इस बॉल का एरिया माइनस कर देंगे आप, है ना, एन बॉल्स का एरिया माइनस कर देंगे तो हमारे पास जो अनशेडेड रीजन है वो हमें मिल जाएगा कि बॉल के अलावा जो आउट, जो हमारे पास रीजन छूट रहा है, अनपेंटेड रीजन है, वो हमें मिल जाएगा। तो सुनिए यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, एक बॉल का एरिया निकालना पड़ेगा। चूंकि हमारे पास यहाँ पे ये बी है और ये ए है, तो बेटा ये जो लेंथ आएगी ये हमारे पास क्या आएगी, बी माइनस ए आएगी। तो बी माइनस ए जो होगा वो इस इस जो छोटा वाला पेंटेड सर्कल है उसका हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, डायमीटर हो जाएगा। तो इसका जो रेडियस होगा वो हमारे पास क्या आएगा, ये होगा, है ना। एक बॉल का जो रेडियस आएगा वो B minus A by two आएगा। तो एक बॉल का एरिया निकालेंगे तो क्या आएगा बेटा, पाई आर स्क्वायर होता है, तो पाई बी माइनस ए का होल स्क्वायर अपॉन फोर हो जाएगा। भैया ये आएगा, अरे भैया आर है, है ना। और ऐसी एन बॉल होगी तो उसका जो एरिया आएगा वो ये आ जाएगा, मतलब एन से मल्टीप्लाई कर दो भाई, एक बॉल का एरिया ये तो एन बॉल का क्या होगा, एन से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब ये हमारे पास क्या रहा है सुन, टोटल हमारे पास रिंग का एरिया है, है ना। और रिंग के एरिया में से अगर मैं इस एरिया को माइनस करूं, that is N pi B minus A का होल स्क्वायर अपॉन फोर, तो भैया आंसर आ जाएगा। तो मेरे हिसाब से ये ऑप्शन सीधा सीधा नजर आ रहा है यहाँ पे, है ना। पाई कॉमन निकाल दीजिए, तो इसमें पाई कॉमन निकालेंगे तो यार ये आएगा B square minus A square minus यहाँ पे एन बी माइनस ए का होल स्क्वायर अपॉन फोर। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे यस बी ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा, करेक्ट आएगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को बहुत इजीली आप सॉल्व कर सकते हैं। सुनिए क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए उसको सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड्स लगे प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। ऐसे और भी वीडियोस अगर आप देखना चाह रहे हैं तो यार पूरी प्लेलिस्ट आपको यहाँ जाके मिल जाएगी। अगर आप CSIR NET और GATE के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के सॉल्यूशन देखना चाह रहे हैं General Aptitude के, तो यार वो प्लेलिस्ट आपको यहाँ जाके मिल जाएगी और यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.